Hello everyone this is doctor Sam और आज हम पढ़ रहे हैं पोस्ट transcriptionalmodification. सबसे पहले तो आप पोस्ट का जो लफ्ज़ है इसका मतलब समझें। देखिए हमारे पास होते हैं, एक होते हैं प्री मेडिकल स्टूडेंट, सही है, जो मेडिकल से पहले होते हैं यानी कि एफएससी वाले। इसी तरह आप लोगों ने देखा होगा एक होते हैं ग्रेजुएट और एक होते हैं पोस्ट ग्रेजुएट, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन वाली जो डिग्री होती है। पोस्ट का मतलब क्या होता है कि एक बंदे ने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की है और वो ग्रेजुएशन के आगे अब जा रहा है तो उसके साथ पोस्ट लगता है। तो प्री का मतलब क्या है कि पहले, यानी कि मेडिकल से पहले। तो प्री का मतलब है पहले और पोस्ट का मतलब है कि बाद में एक चीज़, सही है। तो इसी तरह जो पोस्ट transcription है ना, पोस्ट transcription मतलब यह है कि transcription का प्रोसेस अब कंप्लीट हो चुका है और उसके बाद हमारे पास क्या होता है, मॉडिफिकेशन। मॉडिफिकेशन का मतलब यह है कि चेंजेस, सही है। पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल transcription के बाद होते हैं चेंजेस। अब ये चेंजेस किस चीज़ में होते हैं, हमारे पास एक मैसेंजर आरएनए बना था, transcription के रिजल्ट में हमारे पास एक मैसेंजर आरएनए बना था फ्रॉम डीएनए। तो वो जो मैसेंजर आरएनए था वो था प्राइमरी मैसेंजर आरएनए। वो क्या था, प्राइमरी मैसेंजर आरएनए। अब उसमें बहुत सारी मॉडिफिकेशन मतलब चेंजेस आ जाती हैं और वो बन जाता है एक मैच्योर मैसेंजर आरएनए। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं पोस्ट transcriptionalmodification. देखिए मैं, मैंने यहाँ पर दोबारा से आप लोग को लिखा हुआ है कि मॉडिफिकेशन में क्या होता है, एक primary messenger RNA transcript, primary messenger RNA transcript जो है वो मैच्योर आरएनए में या फंक्शनल आरएनए में, फंक्शनल मैसेंजर आरएनए में, यहाँ पर मैं एम लिखूँ, सही है, क्या मैसेंजर, प्राइमरी मैसेंजर आरएनए जो है वो मैच्योर या फंक्शनल मैसेंजर आरएनए में कन्वर्ट हो जाता है, सही है। अब ये कन्वर्जन, ये प्रोसेस किस में होती है, किस में नहीं होती, तो देखो ये process only and only eukaryotes में होती है। ये बात आप लोग याद रखें, सही है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पोस्ट transcriptionalmodification जो है ये ओनली एंड ओनली eukaryotes में होती है, प्रोकैरियोट्स में ये प्रोसेस नहीं होता, ये प्रोसेस प्रोकैरियोट में नहीं होता। अब क्यों नहीं होता, देखो हमारे पास उनमें कोई स्पेशल न्यूक्लियस बाउंड्री नहीं होती, सही है, इसलिए वो डायरेक्टली ही ट्रांसलेशन में जाती है। अब क्या मतलब है मेरा, मैं समझाता हूँ आप लोगों को। ये है हमारे पास न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस के अंदर हमारे पास क्या होता है, डीएनए से मैसेंजर आरएनए बन जाता है, सही है। जिस प्रोसेस को हम, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, transcription कहते हैं, सही है। अच्छा जी, अब मैसेंजर आरएनए बन गया, लेकिन प्रोटीन तो यहाँ नहीं बन सकते ना। अब इस मैसेंजर आरएनए को जाना पड़ता है राइबोसोम में, सही है। हमने पढ़ा था कि राइबोसोम क्या है, प्रोटीन फैक्ट्रीज हैं, तो इसलिए मैसेंजर आरएनए आते आते कहाँ आ जाता है, राइबोसोम में। और यहाँ पर जो है फर्दर क्या हो जाती है, यहाँ पर अमीनो एसिड एक दूसरे के साथ लगते हैं और फाइनली एक प्रोटीन बन जाता है। तो ये मैसेंजर आरएनए यहाँ तक आते हुए इस रास्ते में इसको बहुत सारे ख़तरात का सामना करना पड़ता है, जिसके लिए हमें पोस्ट transcriptionalmodification करनी पड़ती है ना। क्यों, मतलब एक बंदा घर से बाहर जाता है ना, तो इसकी अम्मी कहती है यार कि तुम वो पहनो, टोपी पहनो, जो है जैकेट पहनो ताकि तुम्हें सर्दी ना लगे या तुम्हें कोई और ख़तरा ना हो, सही है। तो क्या ख़तरे से निपटने के लिए क्या हो जाता है, उसको हम सेफ कर देते हैं। तो इसीलिए कुदरत ने भी कुछ ऐसा काम किया है, उसकी सेफ्टी के लिए उनमें मॉडिफिकेशन की हुई है और उन मॉडिफिकेशन को हम कहते हैं पोस्ट transcription, यानी कि transcription के बाद मॉडिफिकेशन, सही है। अच्छा जी, अब ये प्रोसेस प्रोकैरियोट में क्यों नहीं होता? प्रोकैरियोट में आप लोगों ने पढ़ा है कि उसमें न्यूक्लियस की कोई स्पेशल बाउंड्री नहीं होती, न्यूक्लियस की कोई स्पेशल बाउंड्री नहीं होती, ऐसा एक स्केटर्ड सा रीजन होता है, सही है। तो इसीलिए ऐसा नहीं होता कि अब उसको ना न्यूक्लियस से निकलना पड़ेगा और यहाँ जो है अलग एनवायरनमेंट फेस करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, मैसेंजर आरएनए न्यूक्लियस से जब निकलता है ना न्यूक्लियस की बाउंड्री से, तो एक अलग एनवायरनमेंट वो फेस करता है साइटोप्लाज्म का, तो इसलिए उसको ख़तरा होता है। जबकि प्रोकैरियोट में तो ऐसा नहीं होता, न्यूक्लियस की बाउंड्री ऑलरेडी नहीं होती और वो ऑलरेडी साइटोप्लाज्म की जितनी भी खतरात होते हैं वो फेस कर रहा होता है, तो उसको कोई नुकसान होता ही नहीं है। तो इसलिए उसमें जो है इन मॉडिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, सही है। तो इसलिए अगर आपसे कोई पूछे कि पोस्ट transcriptionalmodification किस चीज़ में होती है, ये सिर्फ और सिर्फ eukaryote में होती है, क्योंकि उनमें एक डेफिनेट एक स्पेशल बाउंड्री है न्यूक्लियस की और एक डेफिनेट न्यूक्लियस है। तो देखो जब हम घर से निकलते हैं तो हमें ख़तरा होता है, अगर हमारा घर ही नहीं है तो हम तो वैसे भी बाहर घूम रहे हैं, सही है। तो इसीलिए जो है प्रोकैरियोट्स में ये प्रोसेस नहीं होता, जबकि eukaryote में ये होता है। यार मैंने बहुत टाइम लिया इस चीज़ के ऊपर, सही है। अच्छा जी, let's come to the modification के कौन कौन सी मॉडिफिकेशन होती है और कौन कौन से ख़तरे होते हैं, सही है। तो सबसे पहले हम ख़तरे देखेंगे, उसके बाद मॉडिफिकेशन देखेंगे, आ, फिर प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा। अच्छा जी, इस डायग्राम में देखो मैंने आप लोगों को यहाँ पर आ, क्या ड्रा किया हुआ है कि एक Dna से मैसेंजर आरएनए बन गया है through the process of transcription, सही है। तो अब आपसे अगर कोई पूछता है कि transcription कहाँ पर होता है, तो आप लोगों ने आंसर क्या करना है कि न्यूक्लियस में। देखो मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, transcription जो प्रोसेस है ये न्यूक्लियस के अंदर होता है, जबकि ट्रांसलेशन जो है वो कहाँ होता है, वो यहाँ पर होता है। कहाँ पर होता है? राइबोसोम में होता है। ये आपका राइबोसोम है, ये क्या है? ये राइबोसोम है, प्रोटीन फैक्ट्रीज है। तो transcription यहाँ होता है न्यूक्लियस के अंदर, ट्रांसलेशन यहाँ पर होता है। और पोस्ट transcriptionalmodification, ये मैसेंजर आरएनए जब यहाँ से निकलता है, सही है, ये मैसेंजर आरएनए जब न्यूक्लियस से निकलता है, सही है, तो हमारे पास इसको क्या हो जाता है, एक टोपी इसको लग जाती है, एक टेल लग जाती है, केप और टेल इसको ऐड हो जाते हैं, सही है। अब ये क्यों ऐड होते हैं, देखो हम सबसे पहले ख़तरात पढ़ते हैं। ये मैसेंजर आरएनए जब यहाँ से निकल गया, सही है, तो यहाँ पर देखो बहुत सारे वो पड़े हुए हैं, क्या पड़े हुए हैं, फास्फेटेजेस पड़े हुए हैं साइटोप्लाज्म में। क्या पड़े हुए हैं, फास्फेटेजेस। दूसरा कौन से पड़े हुए हैं, न्यूक्लियेजेस। और आप लोगों ने पढ़ा होगा अगर न्यूक्लियेज और फास्फेटेज इस पर एक्ट करेगा इस मैसेंजर आरएनए पर, तो क्या करेगा, इसके टुकड़े टुकड़े कर देगा, इसको ख़त्म कर देगा, डिग्रेड कर देगा, सही है। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ता है, इन एंजाइम से हमें इसको बचाना है, सही है। तो इस प्रोसेस को पोस्ट transcriptionalmodification कहते हैं।
अच्छा जी, अब लोग, आप लोग यहाँ पर गौर करें तो फास्फेटेजेस और न्यूक्लियेजेस ये दोनों किस चीज़ के दुश्मन है? ये बिल्कुल मैसेंजर आरएनए के दुश्मन है, जैसे यहाँ से निकलता है इस पर अटैक कर दे। लेकिन कुदरत ने क्या किया है, इसको प्रोटेक्शन के लिए एक टोपी पहनी हुई, हेलमेट पहना हुआ है ना, जब बाइक चलाते हैं तो हेलमेट पहनते हैं, एक टेल है इसका, सही है, फास्फेटेजेस से बचने के लिए और न्यूक्लियेजेस से बचने के लिए। अच्छा जी, अब इस टोपी में क्या खसूसियत है और इस टोपी को हम क्या, क्या कहते हैं, टेल में क्या खसूसियत है, ये तो हम पढ़ लेंगे, सही है, डिग्रेडेशन से बचने के लिए। दूसरा हमने पढ़ा था ना कि इसमें क्या होते हैं, हमने पढ़ा था कि इसमें intron और एक्सॉन होते हैं। जो रेड मैंने ड्रा की हुई ये क्या है, ये जगह जगह पर आप लोगों के पास intron है। intron मतलब जो इंटरप्शन काज करते हैं, सही है। मैंने आप लोगों को बताया था कि होते हैं intron, सही है, और एक्सॉन। intron जो होते हैं ये नॉन फंक्शनल सीक्वेंस होते हैं। मतलब ये है कि नॉन फंक्शनल का मतलब ये है कि ये सीक्वेंस जो है ना ये प्रोटीन नहीं बना सकती, ये फजूल होते हैं। क्या होते हैं, नॉन फंक्शनल होते हैं, सही है। intron क्या करते हैं, इंटरप्शन काज करते हैं। दूसरा जो है ये स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए में मैंने बड़ा डिटेल से पढ़ाया है, आप लोग वहाँ से ज़रूर देखें। दूसरा हमारे पास जो ग्रीन ग्रीन के है ना, ये फंक्शनल है। फंक्शनल मतलब ये है कि ये किसी एमिनो एसिड को कोड करते हैं, ऐसा एक एमिनो एसिड इसके ऊपर लगता है, सही है, फिर दूसरा लगता है, तीसरा और एक प्रोटीन बनता है। तो ये बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म के सीक्वेंसेज हैं। एक्सॉन जो है ना, एक्सॉन क्या नाम है, एक्सॉन। एक्सॉन क्या करते हैं, ये अच्छे सीक्वेंसेस है, फंक्शनल सीक्वेंसेस है, जबकि intron जो है वो फंक्शनल नहीं है, नॉन फंक्शनल है। तो इसलिए हमें इन intron को रिमूव करना पड़ेगा, इस मैसेंजर आरएनए से हमें intron रिमूव करना पड़ेगा before it go through the process of translation. तो दो काम हम करते हैं, इसको टोपी पहनाते हैं, टेल पहनाते हैं, यानी कि कैप और हेड की एडिशन। दूसरा हम intron को क्या करेंगे, रिमूव करेंगे। तो इस दो प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, मॉडिफिकेशंस को। मॉडिफिकेशन हमने इसमें कौन कौन सी मॉडिफिकेशन की मैसेंजर आरएनए में, टोपी पहनाया, टेल पहनाया और intron रिमूव कर दिया। तो ये मॉडिफिकेशन हमने कर दी। मॉडिफिकेशन मतलब ये होता है चेंजेस कर देना, मॉडिफाई करना, एक चीज़ को मॉडिफाई करना, चेंज कर देना, अच्छे से बना लेना। तो ये एक क्या था हमारे पास, ये एक प्राइमरी मैसेंजर आरएनए था जिसको हमने क्या बना दिया, एक मिचेवर। मिचेवर ये अब क्या है, ये एक मिचेवर मैसेंजर आरएनए है। ये क्या है, एक मिचेवर मैसेंजर आरएनए है जो कि बिल्कुल खैर वाफियत से कहाँ पहुँच गया है, राइबोसोम में वो पहुँच गया है, सही है। और इसमें कोई भी intron नहीं है, कोई भी इंटरप्टिंग सीक्वेंस इसमें नहीं है और एक अच्छा सा प्रोटीन इसके ऊपर बन सकता है, सही है। अच्छा जी, अब यहाँ पर मैंने थ्योरी लिखी हुई है एक्सप्लेनेशन में कि इसको दो दो खतरात का पता है, कटिंग या फिर डिग्रेडेशन आप डिग्रेडिंग एंजाइम होते हैं हमारे पास। खतरात कौन कौन से हैं, एक है फास्फेटेजेस, दूसरा है न्यूक्लियेजेस। ये दोनों एंजाइम है, बड़े खतरनाक है, उस पर अटैक कर सकती है। दूसरा नॉन फंक्शनल सीक्वेंसेज है, सही है, जिसको हम intron कहते हैं। तो ये दोनों खतरात हैं। अब इसका इलाज कैसे करते हैं, तो टोपी पहनाते हैं, टेल पहनाते हैं और intron को रिमूव करते हैं। तो आइए इसका डिटेल पढ़ते हैं कि अब हम क्या करते हैं। अच्छा जी, तो ये बहुत एक खूबसूरत सा डायग्राम दिया हुआ है इसने, सही है। ये देखो, ये एक प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट हमें दिया हुआ है, सही है। तो इसको हमने क्या किया, हमने कैप की एडिशन की। अब ये कैप जो है ये किस चीज़ से बना हुआ है, सेवन मिथाइल जीटीपी, सही है। सेवन मिथाइल, देखिए seven methyl G T P, seven methyl G T P cap है, सही है। ये इसकी कंपोजिशन है। कैप की कंपोजिशन क्या है, सेवन पर, सेवन पर क्या अटैच है, methyl group, seven methyl G T P याद रखना है, सही है कि कैप की जो है कौन सी ब्रांड की है, तो आपने ब्रांड याद रखना है कि सेवन मिथाइल जीटीपी। अच्छा जी, अब आप लोग गौर से देखें, ये थ्री एंड है इसका, सही है, और ये फिफ्थ एंड है। तो ये जो फिफ्थ एंड है ना, फिफ्थ एंड पर क्या अटैच हुआ है, फिफ्थ एंड पर हमारे पास कैप अटैच हुई है। और किस डायरेक्शन में, ये किस डायरेक्शन में अरेंज हुई है, फिफ्थ डायरेक्शन में। ये डायरेक्शन ऑलरेडी फिफ्थ था ना, अब यहाँ पर फिफ्थ पर ऐसी ही फिफ्थ डायरेक्शन में, तो इसको हम क्या कहते हैं, five to five attachment, five to five attachment, क्योंकि ये भी फाइव है और ऐसी डायरेक्शन में हम जाते हैं तो ये भी फाइव है, तो ये क्या है, ये फाइव टू फाइव अटैचमेंट है, सही है। तो seven methyl G T P cap attach हुई है फाइव टू फाइव डायरेक्शन में, सही हो गया। ये तो कैप की अटैचमेंट हो गई। दूसरा आप इसकी टेल देखें तो टेल जो है वो थ्री डैश एंड पर अटैच हुई है। किस एंड पर अटैच हुई है, थ्री पर। कैप किस डायरेक्शन में थी, सॉरी किस एंड पर थी, फिफ्थ पर। अच्छा जी, अब टेल को आप लोग देखें तो ये है पोली ए टेल। ए का क्या मतलब है, एडेनोसिन। एडेनोसिन बहुत सारे एड, जो है एडेनिन, सॉरी एडेनोसिन नहीं एडेनिन, बहुत सारे एडेनिन न्यूक्लियोटाइड जो हैं वो क्या हो जाते हैं, अरेंज हो जाते हैं, एडेनिन एडेनिन एडेनिन, सही है, ऐसे, और एक पूरी की पूरी टेल बना देते हैं। तो इसको हम क्या कहते हैं, पोली ए टेल, मतलब बहुत सारे एडेनिन से एक टेल बनी हुई है और ये थ्री डायरेक्शन पर, सही है। अच्छा जी, इसमें कितने न्यूक्लियोटाइड, ये भी अक्सर आ जाता है, तो यहाँ पर बुक में भी, यहाँ पर KP according to KP text book इसमें thirty two five hundred adenine nucleotides होती हैं इसमें, सही है, बहुत सारी, कितनी, thirty two five hundred nucleotides होते हैं। अच्छा जी, अब आप लोग देखें इसमें जो ये तो एक हो गया ना प्रोटेक्शन के लिए कैप और टेल। दूसरा आप लोग देखें तो इसमें बहुत सारे क्या हैं, एक्सॉन है जो कि फंक्शनल सीक्वेंस है, वेल एंड गुड। अब intron है तो यहाँ यार ये तो इंटरप्ट करेगा प्रोटीन के सिंथेसिस को, क्योंकि इसमें जो सीक्वेंस है ना, यहाँ पर जो सीक्वेंस है तो वो तो बड़ा इंटरप्टिंग किस्म का है, नॉन प्रोटीन कोडिंग है, वो प्रोटीन को कोड नहीं कर सकता तो इंटरप्शन काज करेगा। तो ये क्या है, इसको हमें रिमूव करना होगा। एक्सॉन पे रहे, ज़बरदस्त एक्सॉन जो है प्रोटीन बना सकते हैं एक अच्छा सा, फिर intron आ रहा है, इसको भी रिमूव करना पड़ेगा। तो क्या कर देते हैं हम, तो इन intron को हम रिमूव करते हैं। तो फाइनली हमारे पास क्या बन गया, intron जो है उनको एक्साइज्ड किया गया, रिमूव किया गया, एंड एक्सॉन स्प्लाइस टुगेदर, और एक्सॉन जो है उनको एक दूसरे से जुड़ दिया गया। तो क्या हो गया हमारे पास एक पूरी का पूरा ये ये क्या है, ये रेड कलर का, ये ओनली एंड ओनली एक्सॉन है, फंक्शनल सीक्वेंसेस है, सही है। दूसरा जो है अब इसको क्या हो गया है, सेवन मिथाइल जीटीपी वाली कैप भी इसको पहनाई गई है मैसेंजर आरएनए को, पोली टेल भी है, तो एक ज़बरदस्त किस्म का हमारे पास एक मिचेवर आरएनए बन गया है, सही है।
अच्छा जी, अब आप RNA Splicing आप लोगों की बुक में एक चीज़ है कि RNA Splicing किस चीज़ को कहते हैं यार। तो ये आ, जो है हमारे पास ये जो intron की रिमूवल है, सही है, intron की एक्साइजेशन जो है एक्साइज्ड करना, सही है, और एक्सॉन को स्प्लाइस करना, तो इसको हम कहते हैं RNA Splicing। और ये मैं दोबारा भी पढ़ा देता हूँ। अच्छा जी, हमारे पास क्या होते हैं, intron होते हैं, नॉन प्रोटीन कोडिंग सीक्वेंसेस है, सही है, तो उसको हमने रिमूव करना है। तो इस रिमूवल के प्रोसेस में जो कैटलिस्ट यूज़ होता है उसका नाम क्या है, स्प्लिकोसोम। वो क्या है, स्प्लाइकोसोम्स, ये कैटलिस्ट यूज़ होते हैं। और कौन से एंजाइम है जो intron को रिमूव करते हैं, तो उन एंजाइम का क्या नाम है, RNA Splicing एंडोन्यूक्लिएजेस, सही है। वो क्या करते हैं, एक्सिजन ऑफ intron करते हैं, RNA Splicing एंडोन्यूक्लिएजेस। तो ये एंजाइम एक्ट करता है और ये कैटलिस्ट और intron को फाइनली रिमूव कर देता है। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, the removal of intron is called RNA Splicing, सही है।